आज सॉल्व करेंगे SSC CGL 2022 का मेंस वाला मैथ्स पेपर। ये वाले जो पेपर है इनका पीडीएफ बना के मैंने Solus Academy के ऐप पर भी डाल दिया है और आप इसे Telegram Channel से भी फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस ऐप पर आप फ्री में डाउनलोड तो कर ही सकते हैं, साथ में इस पेपर को अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। तो टेस्ट फॉर्मेट में भी मैंने इसे अपलोड कर रखा है, एग्जाम पेपर वाले सेक्शन में जाके आपको ये चीज़ मिल जाएगी। इसको आप सॉल्व कर लेते हैं पेपर को। पहला सवाल बड़ा सा दिख रहा है, क्रमशः दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर व्यास के तीन नल हैं, तो इतने डायमीटर के तीन नल हैं, उनके माध्यम से बहने वाले पानी का अनुपात उनके व्यास के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है। यहाँ से अपने को ए बी सी तीनों पाइप की एफिशिएंसी मिल जाएगी। जो भी इन्होंने अपने को यहाँ पे उसका व्यास दे रखा है, डायमीटर दे रखा है, इसका स्क्वायर निकाल लेंगे, क्योंकि उन्होंने अपने को वर्ग निकालने को बोला है, उसी अनुपात में उनकी आपस की दक्षता या एफिशिएंसी होगी। तो एक चीज तो वो पता चल गई। अगला, सबसे बड़ा नल अकेले एक खाली टंकी को इक्यासी मिनट में भर सकता है, तो इक्यासी मिनट्स में सबसे बड़ा वाला जो है नल वो इसे भर सकता है। हमें निकालना है यदि सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी। तो लेंदी है सवाल, लेकिन मुश्किल नहीं है। कैसे, देखिए, अगर ए वाले पाइप की बात करें, ए बी सी उनको नाम दे देते हैं, तो अगर ए पाइप की बात करें तो उसका जो व्यास है, डायमीटर है, वो दो, दो सेंटीमीटर, उसकी दक्षता क्या होगी, इसके वर्ग के बराबर, तो दो का वर्ग चार, तो पहले की दक्षता मिल गई। बी की बात करें तीन सेंटीमीटर, इसका स्क्वायर करेंगे नौ। सी वाले तीसरे पाइप की बात करें चार सेंटीमीटर, स्क्वायर करेंगे सोलह। ये तीनों पाइप की आपस की दक्षता एफिशिएंसी अपने को मिल गई। अब इसके बाद इस वाली चीज को इस्तेमाल कर लेंगे। जो सबसे बड़ा पाइप है उसकी दक्षता सोलह, सोलह मतलब सोलह यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से, सोलह यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से वो टंकी को भर सकता है। तो अगर उसको इक्यासी मिनट चला दें तो कितना भरेगा, तो सोलह यूनिट भरेगा एक मिनट में, इक्यासी मिनट में कितना, यहां से अपने को मिल जाएगा इसका टोटल वर्क या टंकी की जो कैपेसिटी है वो। तो सोलह यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से इसको अगर चला दें इक्यासी मिनट तक, तो ये जो है ये अपने को मिल गया उस पूरी टंकी की क्षमता कितनी है, कैपेसिटी कितनी है। अब उसे किसकी दक्षता से डिवाइड करें, तीनों जो है साथ में चलेंगे, जो तीनों चलेंगे तो इनकी दक्षता को आपस में जोड़ दीजिए, सोलह और चार बीस और चार उन, नौ उनतीस, तो ट्वेंटी नाइन। ए बी सी की कंबाइंड है ट्वेंटी नाइन। तो इतनी पूरी टंकी को इस कैपेसिटी से अपने को भरना या खाली करना है। तो भरने की बात हो रही तो भरने वाला हो जाएगा, उससे अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको बस सॉल्व करेंगे और यही अपने को आंसर देगा। ट्वेंटी नाइन से एट्टी वन भी नहीं कटेगा, सिक्सटीन भी नहीं कटेगा ना, ये इसके उसके किसी भी मल्टीपल उसके किसी भी उसमें नहीं आएगा। इसको आगे अपने को सॉल्व करना पड़ेगा। तो साइड में कैलकुलेट कर लेते हैं। एक मैंने आपको कैलकुलेशन वाली प्लेलिस्ट में रेनबो मल्टीप्लिकेशन वाला तरीका बताया था, तो आप वो ये लगा सकते हो, या दो डिजिट का दो डिजिट से तो कुछ भी कैसे भी करके आप इसको कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे कर लेता हूँ। वन इंटू एट को साइड में लिखते हैं zero eight, six into one को जीरो सिक्स, अंदर वाले दोनों सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, यहाँ पर एक का गैप छोड़ के वन और वन जीरो वन, वो भी यहाँ पे एक का गैप छोड़ के, बस इसको जोड़ दो, छः यहाँ पे, आठ और एक नौ, आठ और चार बारह, तो कुल मिला के अपना कैलकुलेशन हो जाएगा one two nine six divided by twenty nine. तो इसको अपने को ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करना है। ट्वेंटी नाइन का टेबल तो किसी को याद होगा नहीं, तो यहाँ पे अपने को फिजिकली डिवाइड करके देखना पड़ेगा। आ, सबसे पहले अपने को वन ट्वेंटी नाइन बनाना है, तो अगर ट्वेंटी नाइन की बात करें, पांच बार अगर चले जाएं तो वन फोर्टी फाइव हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, चार बार जाना पड़ेगा, तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, छः कैरी जाएगा तीन, फोर टू ज़ा एट, तीन कैरी जोड़ देंगे उसमें, ग्यारह माइनस कर दें इसको, नौ में से छः घटाएं तीन, दो में से एक घटाएं एक, यहाँ से छः नीचे आ जाएगा। फिर से चार बार चलेंगे तो माइनस वन वन सिक्स, यहाँ पर बचेगा जीरो और यहाँ पर दो, इससे ज़्यादा तो नीचे होगा नहीं। आंसर भी अपने को मिक्स्ड फ्रैक्शन में बताना है, मिश्रित भिन्न में बताना है, तो उत्तर हो जाएगा ये वाला 44 यहाँ पर, 20 चला जाएगा ऊपर, 29 आ जाएगा नीचे। ये वाली चीज़ अपनी हो गई, इसका आंसर, इसका उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला सवाल देखते हैं। दो संख्याएं हैं जो कि तीसरी संख्या से क्रमशः 10% और 25% अधिक हैं, दोनों संख्याओं का अनुपात अपने को निकालना है। तो चूंकि तीसरे से कंपेयर करा रहे हैं तो तीसरे वाले को 100 मान लो, तो ये सवाल आसान हो जाएगा। पहली संख्या को ए बोल देते हैं, दूसरी को बी, तीसरी को सी। अगर मैं तीसरी संख्या को 100 मान लूं तो पहली कितनी होगी, 10% अधिक है, मतलब इसको 110 होना पड़ेगा, 100 से 10% अधिक। ये दूसरी वाली संख्या 25% अधिक है, तो 100 से 25% अधिक का मतलब 125। ये तीनों का अपने को मान मिल गया, इनका बीच का अनुपात मिल गया। हमें निकालना है आगे की दोनों का अनुपात, मतलब 110 का अनुपात 125 से, तो उसको नीचे लिख लेते हैं। 110 का अनुपात निकालना है 125 से, 5 से इसको हल कर दें, ये चला जाएगा दो बार, फिर से दो, और नीचे ये कटता है 25 बार। उत्तर हो जाएगा बाईस अनुपात पच्चीस। आगे चलते हैं। ए, बी और सी, इन लोगों ने कुछ पैसा निवेश किया और उनकी जो जो समय था, कितने समय के लिए, उसका अनुपात आपको दे रखा है। तो एक तो समय का अनुपात दे दिया और जो लाभ मिलता है उनको उसका अनुपात भी दे रखा है। हमें निकालना है उन्होंने कितनी राशि, जो उनके राशि निवेशित की थी वो कितने, उसके अनुपात क्या था। तो बहुत सिंपल सा देखो इसका तो कंसेप्ट है, जो भी पैसा निवेश करते हैं जितने समय के लिए करते हैं ना, उसका अनुपात लेते चलते हैं, वही हमारा प्रॉफिट का रेशियो होता है। तो कैपिटल जो राशि आप इन्वेस्ट करते हो सी, गुणा करते हैं उसमें समय, कितने समय के लिए निवेशित करते हो, वही अपने को देता है प्रॉफिट, जब इसका अनुपात लेते चलते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी दो चीजें अनुपात में दी हुई है, तो इसको बहुत स्टैंडर्ड सवाल है, कुछ भी इसमें नया नहीं है, बहुत सारे सवाल ऐसे पहले प्रीवियस ईयर में भी आ चुके हैं। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट का अनुपात ले लेंगे जो कि लिखा हुआ है चार तीन और चौदह। डिवाइड कर देंगे जो इन्होंने अपने को समय का दिया हुआ है। चार में समय के लिए तीन, तो चार बटे तीन, तीन में समय है दो, तो यहाँ पे दो, यहाँ के चौदह में इसका सात। सी इंटू टी पी के बराबर होता है, तो पी का अनुपात था उसके नीचे में समय से उस, जो भी जिस प्रॉफिट के लिए जो समय था उससे मैं इसको भाग देता जा रहा हूँ। सात से ये हो जाएगा दो बार। अब नीचे इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं, तो तीन दो और यहाँ पे रहता एक, तीन दो और एक का एलसीएम बनेगा छः, तो पूरे को छः से गुणा कर देंगे, छः से गुणा कर देंगे तो स्टेप बाय स्टेप लिख ही देता हूँ मैं आपके लिए। थ्री बाय टू यहाँ पे हो गया, टू बाय वन यहाँ पे हो गया। अब इस पूरे को हम लोग छः से गुणा कर रहे हैं। किसी भी अनुपात में एक ही संख्या से गुणा या भाग करने पर अनुपात में कोई बदलाव नहीं होता, उस नियम का हम लोग यहाँ पे उपयोग करेंगे। तीन का छः में गुणा से छः को तीन से भाग देंगे दो, दो को चार में गुणा करेंगे आठ, दो को छः से भाग देंगे तीन, तीन का तीन में गुणा करेंगे नौ, एक को छः से भाग देंगे छः, छः का दो में गुणा करेंगे बारह। तो जो उनके पैसे का अनुपात है वो है आठ, नौ और बारह। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है। आगे चलते हैं। एक बाइक है जो अंकित मूल्य पर चौवालीस प्रतिशत छूट देकर इतने रुपए में बेचा जाता है। बाइक का अंकित मूल्य अपने को निकालना है। बहुत ही सिंपल आसान, आसान सा सवाल हो गया है। तो जो भी आपका अंकित मूल्य रहता है, जो मार्क्ड प्राइस रहता है, उस पर डिस्काउंट देते हैं, वही हमारा देता है सेलिंग प्राइस। तो अगर इसके अंकित मूल्य को अगर हम लोग एमपी मान लें ना, एमपी मार्क्ड प्राइस, डिस्काउंट कितना दे रहे हो आप 44%, तो बचा कितना 56%। तो अगर मार्क्ड प्राइस का 56% निकाल लें तो वही तो बनेगा जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है eight seven five double zero. बस एमपी के लिए इसको हल कर देना है, वो अपना उत्तर हो जाएगा। एमपी बराबर eight seven five double zero, ये वाला सौ ऊपर जाके गुणा में आ जाएगा, ये वाला छप्पन नीचे आके भाग में हो जाएगा। अब इस चीज़ को हल कर लेते हैं। तो 56 आ रहा है, यहाँ पे 100 आ रहा है। एक तो पहले तो इसको चार से हल कर सकते हैं, चार से एक बार, चार बार, ये देगा अपने को 25। आ, इसको दो से हल कर लेते हैं, ये हो जाएगा सात, ये चार बार, फिर तीन बार में छः, फिर सात बार में चौदह, पाँच बार, और यहाँ पे हो जाएगा एक ज़ीरो। ये अपना आ गया। सात से अपने को डिवाइड करना है तो पच्चीस तो होगा नहीं, तो ये यहाँ पे गुणा में है बीच में, तो इस संख्या को अपने को सात से भाग देना है, तो दे देते हैं। सात से छः बार में सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सेवनटीन आया, दो बार में चौदह, तीन बचा मतलब पैंतीस, पांच बार में, और यहाँ पे आ गया एक शून्य। सिक्स ट्वेंटी फाइव को का अपने को गुणा करना है पच्चीस में, ये जो देगा वो अपने को उत्तर देगा। तो आखिरी में एक शून्य होना चाहिए और उसके बाद एक पांच होना चाहिए, जो कि अपने को सिर्फ यहाँ पे दिख रहा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। देखो इस स्टेप के बाद अपने को इसको आगे ज्यादा हल करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि क्लियरली अपने को यहाँ पे दिख रहा है कि उसकी डिजिट क्या आएगी। नहीं अगर आपको इस तरह से दिखता है तो आपको फिर इसको पूरी तरीके से हल करना पड़ेगा। यहाँ पे एक चीज अपने को मुझे जो दिख रही थी कि यहाँ पे आ रहा है जीरो ना, तो एक जीरो तो इसमें होना ही पड़ेगा, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, पाँच, आखिरी में एक पाँच दिखना चाहिए, तो वो यहाँ पे दिख रहा था। बस इस सिंपल से एक लॉजिक से मैंने इस चीज को यहाँ पे हल कर लिया। आगे चलते हैं। ए बी और सी तीन पॉइंट है। ए बी का मान दिया नौ सेंटीमीटर, बी सी ग्यारह सेंटीमीटर, ए सी बीस सेंटीमीटर। तीनों बिंदुओं से गुजरने वाले वृत्तों, सर्कलों की अपने को संख्या बतानी है। तो ये बहुत स्टैंडर्ड सवाल है, ऐसा सवाल पहले एसएससी के एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर में आ चुका है, तो ये काइंड ऑफ रिपीटेड सवाल है एक तरह से देखें तो इसको। यहाँ पे देखें, सबसे पहले हम लोग चेक कर रहे होते हैं भाई कोई भी अगर त्रिभुज बन रहा है तो अगर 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 कोई भी अपना ट्रायंगल बन रहा है तो उसका जो एक उसके तीनों पॉइंट से पास होने वाला जो सर्कल होता है, जो वृत्त होता है, उसको अपन सरकम सेंटर बोलते हैं। कोई भी अगर त्रिभुज बन रहा है तो उसका सरकम सेंटर तो होगा। अगर ये पता चल जाए कि इनसे त्रिभुज या ट्रायंगल अपना बनेगा कि नहीं, तो हम कह सकते हैं उससे ट्रायंगल बनेगा कि नहीं, या उससे सर्कल उसके तीनों पॉइंट से निकलेगा कि नहीं। तो यहाँ पे बस आपको ये चेक करना पड़ता है कि जितनी यहाँ पे 9 सेंटीमीटर, 11 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर जो भुजाओं की लेंथ दी है, जो माप दिया है, इनसे त्रिभुज बनेगा कि नहीं बनेगा। तो सबसे सिंपल कंडीशन होती है कि कोई भी त्रिभुज बनेगा या नहीं बनेगा, ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। फॉर्मेशन ऑफ ट्रायंगल जो हम लोगों ने क्लास में सीखा था, बस वही कंसेप्ट यहाँ पे लगा देना है। फॉर्मेशन ऑफ ट्रायंगल ये कहता है कि कोई भी दो भुजाओं का योग जो है, सम जो है, वो तीसरी भुजा से ज्यादा होना चाहिए, या दो भुजाओं का जो घटन है तो घटा दें, डिफरेंस जो है वो तीसरी भुजा से छोटा होना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो ही ट्रायंगल बनेगा, वरना नहीं बनेगा। यहाँ पे अगर देखें नौ को ग्यारह में जोड़ें तो बीस आ रहा है ना, तो मैं इस चीज को मैं लिख के बता देता हूँ कि जो अपना कंडीशन होती है कि ए प्लस बी बड़ा होना चाहिए तीसरी साइड सी से, तो <coughs> तीनों साइड के लिए चेक करना पड़ता है। तो अगर मैं पहली साइड देख लूं नौ में ग्यारह, तो नौ प्लस ग्यारह क्या ये बीस से बड़ा है? तीसरी साइड क्योंकि बीस है तो नौ प्लस ग्यारह होता है बीस, बीस बीस से बड़ा तो नहीं है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई। सेटिस्फाई नहीं हुई मतलब ट्रायंगल नहीं बनेगा, ट्रायंगल नहीं बनेगा तो तीनों पॉइंट से जो सर्कल है वो भी नहीं निकलेगा। इस वजह से यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट है। जब त्रिभुज नहीं बन रहा तो उसका सरकम सेंटर कैसे बनेगा? ठीक है, आगे चलते हैं। ये जो सवाल था वो रिपीटेड था, मतलब पहले भी एक्चुअली एसएससी में आ चुका है, तो इसलिए कोई उसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर आपने प्रीवियस ईयर सॉल्व किए थे तो। नेक्स्ट, एक कांच के जार में छह सफेद, आठ काले, चार लाल और तीन नीले कंचे हैं। यदि जार से एक कंचा रैंडमली चुन लिया जाता है तो इसके काले या नीले रंग के होने की क्या प्रायिकता है। प्रोबेबिलिटी अपने को यहाँ पे निकालनी है। तो देखो सिंपल सी बात है, इन्होंने बोला है या तो वो काला होना चाहिए या फिर वो नीला होना चाहिए। तो काले वाले कितने हैं? आठ, नीले वाले कितने हैं? तीन। और कुल कितनी संभावना है पूरे आने की ना, मतलब कुल टोटल जो डेटा है वो कितना हो जाएगा, तो छह वाइट है, आठ ब्लैक, चार रेड और तीन ब्लू, इन सबको जोड़ दें तो वो चीज नीचे के लिए हम लोग लिखेंगे। आठ, छः और आठ चौदह, चौदह और चार अट्ठारह और तीन इक्कीस, तो नीचे लिखेंगे इक्कीस। इनमें से हमें चाहिए क्या क्या, तो काले और नीले, इनमें से कोई भी चलेंगे। तो काले कितने हैं? आठ, नीले कितने हैं? तीन, आठ और तीन ग्यारह, तो ऊपर लिख देंगे ग्यारह। ये इसकी प्रायिकता हो जाएगी, तो प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट, मोड निकालने का सवाल है और यहाँ पे अपने को इंटरवल इस तरीके से दिया हुआ है। जब भी इस तरह से क्लास या रेंज में अपने को दिया जाता है तो यहाँ पे अपने को फॉर्मूला लगाना पड़ता है, मीडियन हो या मोड हो। अगर आपको इंटरवल, क्लास इंटरवल बोले या फिर इसका ना ये जो रेंज, इस तरह से रेंज में दिया जाता है तो फॉर्मूला लगाना पड़ता है। फॉर्मूला क्या होता है? मोड बराबर एल प्लस ब्रैकेट के अंदर F one minus F zero नीचे two times F one minus F zero minus F two bracket close गुणा में एच। ये चीजें कैसे निकालते हैं, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, चूंकि मोड बहुलक की बात हो रही है तो फ्रीक्वेंसी, सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी कहाँ पे दिख रही है अपने को, ग्यारह के लिए। तो मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, फ्रीक्वेंसी आ रही है ग्यारह। इसके लिए जो अपना क्लास इंटरवल है वो कौन सा लेंगे हम लोग, पच्चीस और तीस। पच्चीस और तीस के हिसाब से एल जो होता है वो लोअर लिमिट होती है, तो पच्चीस और तीस की लोअर लिमिट क्या है, पच्चीस। इसका मतलब यहाँ पे एल की जगह हम लोग लिखेंगे पच्चीस प्लस ब्रैकेट बना लेते हैं। एफ वन का मतलब होता है जो ये रेंज आ रही है उसी की फ्रीक्वेंसी, तो इस रेंज की फ्रीक्वेंसी क्या है या इस क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी क्या है, ग्यारह। तो एफ वन की जगह लिखोगे ग्यारह माइनस एफ जीरो का मतलब होता है उसके पहले वाली फ्रीक्वेंसी, तो ग्यारह के पहले आ रही है नौ, तो यहाँ पे लिखेंगे नौ, नीचे एफ वन की जगह वापस से वही ग्यारह रखना है, तो दो का गुणा करके तो दो गुणित ग्यारह बाईस माइनस एफ जीरो मतलब इसके पहले वाली फ्रीक्वेंसी नौ माइनस एफ टू का मतलब उसके बाद वाली फ्रीक्वेंसी, तो ग्यारह के इस इस रेंज के बाद ये वाला, तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है दस, यहाँ पे लिख देंगे दस ब्रैकेट क्लोज गुणा एच का मतलब होता है वो जो क्लास इंटरवल है उसकी रेंज क्या है, तो पच्चीस से तीस रेंज होगी, तीस माइनस पच्चीस मतलब पांच, तो एच की जगह रखेंगे पांच। इस चीज को बस अपने को हल कर लेना है। पच्चीस तो यहाँ पे एज it is लिखा रहने दो, प्लस ग्यारह में से नौ घटा दें, यहाँ पे हो जाएगा दो, नीचे हो जाएगा बाईस माइनस नौ माइनस टेन, मतलब ये कुल मिला के अपना हो गया माइनस उन्नीस, इसमें से घटाएंगे तो ये देगा अपने को तीन, बाहर लिखा हुआ है पाँच, पाँच गुणा हो जाएगा अंदर मतलब टेन बाय थ्री, ये हो जाएगा twenty five plus ten by three होता है three point three three, three point three three.
जोड़ देंगे दोनों को, ये हो जाएगा 28.33, ये अपना उत्तर होगा। तो मोड निकला 28.33, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। मोड का सवाल था, जब भी रेंज में दी होती है क्लास इंटरवल, वहां पे हमें हमेशा हमेशा फॉर्मूला लगाना पड़ता है। आगे चलते हैं। यदि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित किया जाता है तो एक वर्ष के लिए 20% प्रति वर्ष की दर से 8000 पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिलेगा? हमें बस चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो देखो, पहले तो अर्धवार्षिक रूप से कंपाउंडिंग जो है वो हाफ ईयरली हो रही है, इसका मतलब रेट परसेंट को आधा कर देंगे, समय को दुगना कर देंगे। तो जो रेट परसेंट हम लोग कंसिडर करेंगे बीस, बीस का आधा मतलब 10%, और जो समय है, समय कितना, एक साल, तो वो टाइम पीरियड दुगना होता है, तो यहाँ पे टाइम पीरियड अपने लिए हो जाएगा दो साइकिल का। यहाँ पे अपने को बस इसका कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। तो 10% आसान सी चीज है, 10% दो साल के लिए कुल मिला के ये अपने को देता है 21%। कौन से फॉर्मूले से ये निकलता है? A plus B plus A B upon hundred वाले से। ये फॉर्मूला लगा दोगे, ए और बी में दस दस रखोगे, वो आपको देगा यहाँ पे 21% है ना। ये तो मैंने आपको क्लास में याद भी कराया था। 10% के लिए अपने को याद होना चाहिए, एक साइकिल के लिए टेन परसेंट, टेन परसेंट रहेगा, दो साइकिल के लिए 21% हो जाएगा, तीन साल के लिए 33.1% हो जाएगा, चार साल के लिए 46.41% होता है। ये बेसिक डेटा होता है। प्रतिशत क्योंकि बहुत स्टैंडर्ड है, इस वजह से वो चीज़ याद आ जाएगी, तो आ, सवाल हल करना अपने लिए आसान हो जाएगा परीक्षा के अंदर। 10% दिखा, दो चक्र के लिए दिखा, इसका मतलब 21%। तो बस आपको 8000 का 21% निकालना है, वही आपको कुल मिला के ब्याज मिलेगा। 8000 का 21% निकालना है। दो जीरो यहाँ पे कट गए, 8 को यहाँ पे गुणा कर दें तो 8 16, एक जीरो बचा था इतना, तो आपका जो ब्याज है वो होगा 1680। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे होगा करेक्ट। आगे चलते हैं। एक टोकरी में 350 अंडे हैं, यदि 12% अंडे सड़े हुए हैं तो कितने अंडे बेचने के लिए पर्याप्त है, मतलब कितने आप बेच सकते हो। 12% खराब हो गए तो बचे जो 88% है वो आप बेच सकते हो। बहुत आसान सवाल हो गया है। तो 350 का बस आपको निकालना है 88%। ऐसा क्यों कर रहे हैं भाई, 12% खराब हो गए तो बचे कितने, कुल 100% होता है, 12 गया बचा कितना 88%। इसलिए यहाँ पे बस इस संख्या का आपको 88% निकालना है और वो उत्तर हो जाएगा। जीरो पहले यहाँ पे काट लो, 5 से 7 बार, ये 2 बार, 2 से ये हो जाएगा 44 बार, 44 का साथ में गुणा करना है। आखिरी में 8 दिखेगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, उत्तर में 8 2 में आ रहा है तो पूरा हल कर लेते हैं। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, एट, दो कैरी चला जाएगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, दो कैरी जोड़ के थ्री जीरो, तीन सौ आठ। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। अगला सवाल देखते हैं।
एक वृत्त है जो चतुर्भुज ABCD के चारों भुजाओं को स्पर्श करता है। यदि AB 18 centimetre, BC 21, AD 15 है तो CD का माप निकालना है। बहुत स्टैंडर्ड सवाल है। अपोजिट साइड का जो योग होता है, सम होता है, वो बराबर होता है। पहले मैं इसका डायग्राम बना देता हूँ, फिर आपको ये चीज़ दिखा देता हूँ। पहले एक वृत्त बना लेते हैं, आसान पड़ेगा। इसके चारों तरफ अपने को इस तरीके से कुछ अपना चतुर्भुज बन जाएगा। नाम दे देते हैं इसको ए बी सी, यहाँ पर डी। ए बी बोला 18, तो ये वाली लेंथ हो गई अपनी 18 सेंटीमीटर, बी सी 21 है और ए डी ये 15 है। हमें निकालना है सी डी, इसका माप क्या होगा। तो बहुत स्टैंडर्ड होता है। ए बी, अब जो अपोजिट वाली जो साइड होती है, भुजाएं होती है, उनका योग जो है बराबर होता है। इसका मतलब 18 प्लस जीरो क्यों लिख दिया, 18 प्लस इसके अपोजिट है एक्स बराबर 15 प्लस 21, 15 प्लस ये हो जाएगा 18 प्लस एक्स बराबर, इन दोनों को जोड़ दें 36, एक्स का मान हो जाएगा अपना 18। तो जो डीसी लेंथ है वो होगी अपनी 18 सेंटीमीटर। आगे चलते हैं। इक्कीस सेंटीमीटर भुजा वाली एक लकड़ी के घन से तराशे जा सकने वाले सबसे बड़े गोले का आयतन अपने को निकालना है ना। तो थ्री डी फिगर है, थोड़ा सा आपको इमेजिन करना पड़ेगा। एक, एक आयत है, एक आपका सॉरी घन है जो कि 21 सेंटीमीटर भुजा वाला है, तो 21 बाय 21 बाय 21 का एक आपका क्यूब बन जाएगा। उसके अंदर सबसे बड़े गोले का आयत है ना, सबसे मैक्सिमम वॉल्यूम अपना क्या बनेगा। थोड़ा सा एक मैं डायग्राम बना के आपको इसको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये अपना बन जाएगा यहाँ पे घन, और इसके अंदर आपको एक गोला बनाना है ना, सर्कल फिट करना है। अंदर फिट करने की कोशिश करते हैं, पूरे ऐसे ऐसे करके पूरा ये बनेगा लगभग। थ्री डी फिगर है, ऑब्वियस सी बात है। तो अब सारी जो इसके ये वाली पॉइंट है ना, ये टच करते हुए बनेंगे। ये वाला सर्कल उस वाले साइड को टच करेगा, यहाँ पे ये इस वाले साइड को टच कर रहा होगा इस तरीके से। तो ये कुल मिला के जो अपना ये अंदर जो अपना ये बनेगा, जो अपना पूरा स्फीयर बनेगा ना, जो अपना यहाँ पे गोला बनेगा, उसका जो व्यास होगा, जो डायमीटर होगा, वो इस यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा होगा। मतलब इसका जो व्यास है वो 21 सेंटीमीटर है, तो इसकी त्रिज्या रेडियस कितनी हो जाएगी, इक्कीस बटे दो हो जाएगी। उसका बस वॉल्यूम निकाल लेंगे, तो उसके लिए अपना स्टैंडर्ड फॉर्मूला है फोर बाय थ्री, तो पहले मैं इसे हटा दूं, फोर बाय थ्री पाई, पाई के मान रखना है बाईस बटे सात, और आर क्यूब होता है, तो आपने व्यास निकाला था इक्कीस, तो उसकी त्रिज्या हो जाएगी इक्कीस बटे दो, और क्यूब होता है, घन होता है, तो तीन बार लिखना पड़ेगा। इसको हल करना है, सात या इक्कीस इससे कट जाएगा, दो दूनी चार यहाँ से कट जाएगा, दो इसको बना देगा ग्यारह। इक्कीस का वर्ग होता है फोर फोर्टी वन, तो मतलब ग्यारह गुणा में फोर फोर्टी वन, ये देखना है, तो ग्यारह से गुणा करना, मैंने ये भी आपको प्लेलिस्ट में सिखाया था। आगे वाले चार को ऐसा का ऐसा लिख लो, चार में चार जोड़ दो आठ, चार में एक जोड़ दो पांच, आखिरी का एक ऐसा का ऐसा लिख दो, तो चार एट चार आठ पांच एक, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे अपना करेक्ट होगा। आगे चलते हैं, आ, इसका मान निकालना है, वर्गमूल के अंदर आठ प्लस वर्गमूल के अंदर सोलह इक्यासी, तो ये one six eight one special number है। जो चालीस होता है उसका वर्ग सोलह सौ होता है, और जो फोर्टी वन होता है उसका होता है वन सिक्स एट वन। अब अगर मान लो कि ये अपने को नहीं आता ना, तो अपन कैसे कर रहे होते हैं, तो किसी भी नंबर का वर्गमूल जब निकालना होता है तो उसके लिए बहुत स्टैंडर्ड तरीका है जो आपको मैंने सिखाया भी था। जैसे इसका मान लेते हैं आपको नहीं याद है कि क्या होता है, तो कैसे निकालते हैं, कोई भी संख्या हो, जैसे यहाँ पे वन सिक्स एट वन का निकालना है, दो दो के आप जोड़े बनाओ, पेयर बनाओ, यहाँ से शुरुआत करते हैं। तो एक तो इक्यासी का बनेगा, एक सोलह का बनेगा। अब डिवाइड करने की ना स्पेशल पद्धति होती है, नॉर्मल तरीके से नहीं होता ये। अपने को सोलह या सोलह से कम बनाना है ना, संख्या जो भी आप संख्या लोगे उसको उसी में गुणा करके, जैसे दो लिया तो दो में दो गुणा करके चार बनेगा, तीन लिया तो तीन गुणा करके नौ बनेगा, चार लिया तो चार गुणा करके सोलह बनेगा। तो सोलह के बराबर या उससे छोटा रखना है, तो यहाँ पे हम चार ले सकते हैं, चार गुणा चार बनाएगा अपना सोलह, और जिस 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 नंबर से गुणा किया उसी को आप यहाँ पे जोड़ रहे होते हैं, नया आपका यहाँ पे भाजक मिलता है। चार प्लस चार आठ, सोलह में से सोलह घटा देंगे शून्य रहेगा, ये वाला इक्यासी पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा। अब इक्यासी के आगे कुछ ऐसी संख्या रखनी है जिसको उसी से गुणा करके अपने को इक्यासी दे, तो इक्यासी में वन का गुणा कर देंगे, इक्यासी इंटू वन देगा इक्यासी, माइनस कर दें जीरो, तो अपना उत्तर हो जाएगा यहाँ पे इकतालीस। तो उत्तर मतलब इसका जो वर्गमूल निकाला वो चीज, तो वर्गमूल अपने को मिल गया इकतालीस, तो कुल मिला के अपना सवाल हो गया वर्गमूल के अंदर आठ प्लस फोर्टी वन, फोर्टी वन प्लस एट होता है फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का वर्गमूल होता है सेवन, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे अपना होगा करेक्ट।
आगे चलते हैं, ऐसे सवाल अपने बोर्ड मास से हल करते हैं और उसमें भी ये वाला काफ़ी आसानी दे दिया, कोई भी डिवाइड डिवाइड करने का इसमें कोई झंझट नहीं है। तो सबसे पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर भी सबसे छोटे वाले ब्रैकेट को अपने को हल करना पड़ता है। तो सबसे पहले ये वाला हिस्सा हल करेंगे, 25 माइनस तेरह माइनस बारह, तो माइनस का तेरह माइनस का बारह, पच्चीस बना देगा, पच्चीस में से पच्चीस घटाएंगे शून्य, तो ये वाला जो पूरा हिस्सा है ये तो अपना शून्य हो गया, तो वो तो चला गया, शून्य के आगे माइनस लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये भी पूरा चला गया। यहाँ पे बचा 40 माइनस फिफ्टी सिक्स, चालीस में से 56 घटा देंगे, ये अपने को देगा माइनस का सिक्सटीन, तो कुल मिला के हो गया 30 माइनस यहाँ पे लगा हुआ है ब्रैकेट के अंदर माइनस का 16, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 30 में 16 जोड़ दोगे वो देगा अपना छियासी, 46। आगे चलते हैं, रेशो ऑफ इनकम दिया है दो लोगों का, सात चार का, और उनके जो एक्सपेंडिचर खर्चे का रेशो दिया है तीन और एक का। हर एक जो है वो आठ चार हजार आठ सौ रुपये प्रति महीना बचा लेता है। हमें निकालना है उनकी कुल मिला के जो इनकम है वो कितनी होगी। दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो समीकरण इक्वेशन बना बना के कर सकते हैं, इसको सेवन एक्स बोलो, इसको फोर एक्स बोलो, इसको थ्री वाई बोलो, इसको वाई बोलो, तो seven x minus three y बराबर फोर एट डबल जीरो। उसी तरीके से फोर एक्स माइनस वाई बराबर फोर एट डबल जीरो, फिर वहां से एक्स वाई का मान निकालोगे, हल करोगे, वो बेस तरीका हुआ। पर बहुत स्टैंडर्ड सवाल है, ऐसे कई सारे देखो पहले भी आ चुके हैं, तो अपने को इस ज़्यादातर ऐसे सवालों को हम लोग रेशियो मेथड से कर लेते हैं। कैसे, तो मैं यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूँ। ए और बी दो लोगों की बात हो रही है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इनकम, एक्सपेंडिचर खर्चा जो कर रहे हैं, और यहाँ पे उनकी होगी सेविंग, है ना। तो जो इनकम है उसका अनुपात दे रखा है सात और चार का, तो यहाँ पे लिख लेंगे, कलर बदल देता हूँ, सात अनुपात चार, और जो एक्सपेंडिचर का अनुपात दे रखा है खर्चे का तीन और एक, और यहाँ पे दे रखा है प्रत्येक जो है हर एक व्यक्ति इतने रुपए बचाता है, तो ये भी अड़तालीस सौ बचा रहा है, वो भी अड़तालीस सौ बचा रहा है, अनुपात कितना हो गया एक और एक का। तो यहाँ पे आना चाहिए एक और एक, तो मैं सात में से तीन घटाऊंगा तो चार आएगा, चार में से एक घटाऊंगा तीन आएगा, अनुपात तो बराबर नहीं आ रहा, वो तो एक बराबर बराबर होना चाहिए। तो हम लोग यहाँ करते हैं रेशियोज को मैनिपुलेट करते हैं, ऊपर वाले में कुछ गुणा कर दो, नीचे वाले में कुछ गुणा कर दो, ताकि ऊपर नीचे ऐसे घटाने में संख्या अपनी बराबर आए। बस रेशियो मैनिपुलेशन का सवाल होते हैं ये। तो देख लेते हैं, सबसे पहले ट्रायल एंड एरर अपने को करना पड़ता है, एक ही संख्या तो गुणा करेंगे नहीं ऊपर नीचे। और दूसरा देखो कंसेप्ट ये भी है कि किसी भी अनुपात में किसी भी संख्या से आप गुणा या भाग कर दो, अनुपात में बदलाव नहीं होता। वही लॉजिक हम लोग यूज करते हैं कि सेवन इज टू फोर बोलो या फोर्टीन इज टू एट बोलो, कोई फर्क नहीं है ना, क्योंकि हल करोगे फिर सात चार आ जाएगा। इस चीज को हम लोग देखते हैं। ऊपर वाले अनुपात को अगर मैं दो से गुणा कर दूं और नीचे वाले अनुपात को अगर मैं पूरे को तीन से गुणा कर दूं तो जो मेरा नया अनुपात बन जाएगा इनकम का हो जाएगा सात दूनी चौदह यहाँ पे, चार दूनी आठ यहाँ पे, तीन तिया नौ एक्सपेंडिचर का और इस वाले का तीन। अब यहाँ पे अगर आप माइनस करके देखोगे चौदह में से नौ घटाओगे तो वो आ जाएगा पाँच, आठ में से तीन घटाओगे वो भी आ जाएगा पाँच, एक और एक का अनुपात हो गया। तो ये चीज़ अपना यहाँ पे सही हो गई ना। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे चीज़ों को हल कर रहे होते हैं। ये चीज़ समझना बस अपने लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा तरीका जो मैंने आपको पहले बताया, या तो आप समीकरण बनाओगे थोड़ा सा लेंदी जाएगा, लेकिन अगर आपको रेशोज में काम करना आता है, थोड़ा सा अगर आप इस चीज़ को कर लेते हैं तो फिर चीज़ें आसान हो जाती हैं। तो पाँच और पाँच का अनुपात यहाँ पे अपना बन रहा है, मतलब एक और एक, मतलब चीज़ अपनी जो है वो बराबरी की हो गई, जो भी चीज़ अपनी है वो बराबरी की हो गई बस। तो पाँच का मान अब यहाँ से यूनिटरी मेथड लगा देते हैं, जो भी इनकी ना सेविंग है, ये भी पाँच यूनिट बचा रहा है, ये भी पाँच यूनिट बचा रहा है, बराबर यहाँ पे जो है वो पाँच जो है किसके बराबर है, चार हज़ार आठ सौ के। तो यहाँ पे मैं ऊपर तरफ लिख रहा हूँ पाँच का मान हो गया चार हज़ार आठ सौ के। कुल इनकम निकालनी है, इसकी कितनी है चौदह, इसकी कितनी है आठ, कुल मिला के कितनी हो गई बाईस। तो बाईस का मान कितना होता, ये हो जाता फोर एट डबल जीरो गुणा में बाईस का तो निकालना है, नीचे हो जाता अपना ये वाला पाँच। इससे अगर अपन हल करें, यहाँ पे ये पाँच से मैं यहाँ पे फोर्टी एट इंटू हंड्रेड होता, मतलब इसको मैं बना रहा हूँ सौ को हल करके यहाँ पे मैं बीस बना दे रहा हूँ ताकि ना कैलकुलेशन आसान हो जाए। अब जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ उस चीज़ को, फोर्टी एट गुणा करके बाईस में दो का गुणा कर दो, चौवालीस गुणा एक जीरो बचा है मतलब दस यहाँ पे मैंने लिख लिया। पहले आप फोर्टी एट में फोर्टी फोर को मल्टीप्लाई कर लो और आगे एक जीरो लगा देना, ऑप्शन में सबके आगे जीरो आ रहा है। दूसरा एट फोर ज़ा थर्टी टू, टू जीरो होना चाहिए, टू जीरो भी दो में आ रहा है, तो अब इसको अपने को हल करना पड़ेगा। पहले इन दोनों को गुणा कर लो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट फोर ज़ा अंदर लिख लो थर्टी टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। वही रेनबो मल्टीप्लीकेशन यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ इस वाले हिस्से में, केवल आगे के दो में, दो यहाँ पे छः तीन नौ और दो ग्यारह, एक कैरी चला जाएगा यहाँ पे, छः तीन नौ एक दस और एक ग्यारह, कैरी चला जाएगा यहाँ पे दो, टू वन वन टू और एक जीरो यहाँ से लग जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे अपना होगा करेक्ट। थोड़ा सा रेशोज देख के है ना, अगर आपने मेथड पहली बार देखी तो अजीब सा लगेगा, लेकिन थोड़ा सा एक बार प्रैक्टिस अगर आपकी हो गई तो फिर ये चीज़ें डेफिनेटली आसान होंगी, और समीकरण बना के हल करने से तो ये लाख गुना ज़्यादा बेहतर। चलो आगे देखते हैं। यदि किसी गोले की त्रिज्या 48% कम कर दी जाए तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितने प्रतिशत कम हो जाएगा ना। जो उसका सरफेस एरिया होता है किसी भी स्फीयर का फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो रेडियस जो है आपने 48% से कम कर दी तो बची कितनी, 52%। तो जो उसका सरफेस एरिया होता है उसमें कितने प्रतिशत बदलाव आएगा। तो जब भी प्रतिशत बदलाव की बात हो रही है, जो आपका सरफेस एरिया होता है वो तो फोर पाई आर स्क्वायर होता है। डिवाइड भी करोगे फोर पाई आर स्क्वायर से, जो पुरानी थी जो नहीं थी उस तरीके से, तो ना इसको अपन इस तरीके से नहीं करते हैं। अगर प्रैक्टिस है तो डायरेक्ट कर सकते हैं किस तरीके से, क्योंकि बहुत स्टैंडर्ड सवाल है, कोई उसमें कोई नई चीज़ उन्होंने अपने से नहीं पूछी है।
जो त्रिज्या है वो 48% से कम हो रही है, मतलब पहले 100 थी उसमें से आपने 48 हटा दिए तो नई त्रिज्या हो गई बावन। इसका मतलब four pi r square, four constant है, लिखने की जरूरत नहीं है, पाई ट्वेंटी टू बाय सेवन लिखने की जरूरत नहीं है, बदलाव किसमें हो रहा है, आर में। तो ये हो जाएगा fifty two by hundred into fifty two by hundred, four pi r square, यही होता है। मतलब नीचे है आपकी पुरानी, ऊपर है आपकी नई। इस चीज को अपने को कैलकुलेट करना है तो 52 का स्क्वायर निकालना है। तो 52 का स्क्वायर निकालने का डायरेक्ट तरीका होता है 50 के पास के जो नंबर होते हैं उनका वर्ग निकालना, स्क्वायर निकालना। ये भी मैंने आपको प्लेलिस्ट में बताया था। तो सबसे पहले क्या करो, इसको देखो, 52 को देखो, 50 प्लस टू ना, तो 50 से कितना ज़्यादा जा रहा है, दो, 50 का आधा करो 25, 25 में दो जोड़ दो सबसे पहले, तो यहाँ पे हो जाएगा 27, और दो था, 50 प्लस टू आ रहा है, दो है तो दो का वर्ग करो चार, तो यहाँ पे आप लिखोगे जीरो चार। बावन का वर्ग होता है टू सेवन जीरो। ये सब कैलकुलेशन वाली बात होती है, इसलिए मैंने सेपरेट प्लेलिस्ट इसकी पहले से बना रखी थी, आप उसको देख लेना, वहां से भी आपको काफी सारी चीजें, कैलकुलेशन वाला पार्ट एटलीस्ट आपका स्ट्रांग हो जाएगा। नीचे वन डबल जीरो और यहाँ पे दो जीरो और, पहले इतना था अब इतना हो गया, तो यहां से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, अंतर निकाल लेते हैं। दस हजार में से आप घटा दोगे टू सेवन जीरो फोर, यहाँ पे छः मिलेगा, यहाँ पे नौ मिलेगा, यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ पे सात हो जाएगा, सेवन टू नाइन सिक्स। और इसका मतलब अब परसेंटेज निकालना है तो seven two nine six divided by original कितना है, और प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा कर दोगे, दो जीरो कट गए, दो के बाद मतलब सौ है, मतलब यहाँ पे दशमलव लग जाएगा, seventy two point nine six, option number B यहाँ पे होगा करेक्ट। तो इस तरीके से हम लोग कर रहे होते हैं, कोई वेरिएबल ना, कोई भी चरवर लेने की जरूरत नहीं है आपको, ना फॉर्मूला लिखने की जरूरत है। अपने को पता है जो भी सरफेस एरिया में बदलाव हो रहा है वो रेडियस की वजह से हो रहा है। तो पहले रेडियस त्रिज्या सौ थी, बावन हो गई। फॉर्मूले में फोर पाई आर स्क्वायर होता है, चार कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, ऊपर नीचे कट जाएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। केवल रेडियस में आप बदलाव लिखो, गुणा उणा कर लो, आगे हल करना है और इस तरीके से अपना उत्तर निकालना है। आगे चलते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल 1500 है और उनका एचसीएफ जो है वो 10 है। ऐसे संभावित युग्मों की संख्या क्या है, ऐसे कितने पेयर बन सकते हैं अपनी संख्याओं के। तो देखो एचसीएफ, जब भी दो संख्याएं होती हैं, अगर उसको अपन इस तरीके से बोलें कि ए और बी दो संख्याएं, ए और बी दो संख्याएं हैं, मेरे को पता है उन संख्याओं के अंदर एचसीएफ भी होता है, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, एचसीएफ गुणा में ए और इसको, ये तो ए को लिखा, बी को कैसे लिख सकते हैं, इसका भी कुछ एच सी एफ गुणा में बी, ये दोनों में एच सी एफ कॉमन होता है, तो इन दोनों का जो गुणा है वो पंद्रह सौ है, तो इनके बीच में मैं गुणा लगा रहा हूँ, बराबर दे रखा है अपने को पंद्रह सौ। एच सी एफ का मान कितना दे रखा है, दस दस दे रखा है, तो यहाँ पे भी दस, यहाँ पे भी दस, मतलब कुल मिला के सौ, सौ इस तरफ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब स्मॉल ए गुणा स्मॉल बी बराबर सौ से डिवाइड कर देते हैं तो ये आता अपना पंद्रह। ये ए बी जो होते हैं आपस में को प्राइम होते हैं, सह अभाज्य होते हैं ना, तो इनके अंदर कुछ भी कॉमन नहीं होता, जो भी कॉमन होता वो तो एच सी एफ के रूप में आपने पहले ही बाहर कर दिया। तो दो संख्याओं का गुणा करके पंद्रह बनाना है, किस तरीके से बना सकते हैं, यहाँ पे अपने को सोचना पड़ता है। ए की जगह अगर मैं पंद्रह रख दूं, बी की जगह अगर मैं एक रख दूं तो भी वो पंद्रह हो जाएगा। दूसरा, पंद्रह बनाने के लिए तीन में मैं पाँच का गुणा कर सकता हूँ, वो भी पंद्रह हो जाएगा। अब एक गुणा पंद्रह और पाँच गुणा तीन लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक ही बात होती है। आप देखो दो गुणा तीन लिखो या तीन गुणा दो लिखो, एक ही बात होती है। तो गुणा करने में कभी भी आगे पीछे वाली चीजों को अपने को वापस से नहीं गिनना होता है, बशर्ते सवाल में उन्होंने इस तरीके से ना लिखा हो। तो, तो यहाँ पर उन्होंने ऐसा कुछ भी कंडीशन नहीं डाली है, तो हम लोग पेयर मानेंगे कि एक तो अपनी संख्या हो सकती है स्मॉल ए पंद्रह, मतलब कैपिटल ए कितना हो जाता है, एच सी एफ से गुणा कर दोगे डेढ़ सौ, डेढ़ सौ गुणा ए बी स्मॉल बी मतलब एक, और एच सी एफ से गुणा कर दोगे मतलब दस, ये भी पंद्रह सौ देता। यहाँ पे तीन में दस का गुणा होके तीस बनता, पाँच में दस का गुणा होके पचास बनता, ये भी डेढ़ सौ बनाता। तो दो तरीके से हम लोग चीज़ों को लिख सकते हैं, तो दो पेयर अपने बन रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नंबर सिस्टम का ये बहुत ही स्टैंडर्ड सवाल। आगे चलते हैं। एक आदमी पांच हजार रुपए में एक मशीन खरीदता है, एक वर्ष बाद वह उसे छह हजार रुपए में बेच देता है। दो साल बाद वह फिर उसी मशीन को आठ हजार रुपए में खरीदता है और उसे दस हजार रुपए में बेचता है। दोनों लेन देन के लिए उसका कुल लाभ प्रतिशत अपने को निकालना है। तो देखो स्टैंडर्ड तरीके से इसको कर सकते हैं। पहले आपने पाँच हजार रुपये में खरीदा, छह हजार रुपये में बेच दिया, तो मुनाफा कितना कमाया आपने, एक हजार का मुनाफा यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले एक हजार रुपये कमाए, फिर आठ हजार रुपये में खरीदा, दस हजार में बेच दिया, तो फिर यहाँ पे आपने मुनाफा कितना कमाया, दो हजार का। कुल मिला के आपने जो प्रॉफिट लिया वो है तीन हजार का। और यहाँ पे जो कुल आपका जो क्रय मूल्य था ना, जो कॉस्ट प्राइस है, पहले पाँच हजार था, फिर आठ हजार, मतलब ये हो गया आपका तेरह हजार। प्रतिशत निकाल देंगे तो तीन हजार रुपये का आपने मुनाफा कमाया। कुल आपका जो कॉस्ट प्राइस था वो हो गया तेरह हजार, गुणा कर देंगे सौ से, दो जीरो यहाँ पे कट गए, एक यहाँ पे कट गया, तीन सौ को अपने को तेरह से भाग देना है, तो नॉर्मल तरीके से यहाँ पे लिख लेते हैं। दो बार में छब्बीस माइनस करते चार जीरो, तीन बार में थर्टी नाइन माइनस एक आता। पहले ऑप्शन देख लें, देखो तेईस एक ही में आ रहा तो वही होना पड़ेगा ना, आगे आपको बहुत ज़्यादा इसको हल करने की भी जरूरत नहीं है कि डेसिमल लगा रहे हो, ज़ीरो लगा रहे हो, फिर एक ज़ीरो लगाओगे, फिर इसको ज़ीरो बनाओगे, फिर सात बार जाओगे, फिर नाइन्टी वन लिखोगे, तो बस थोड़ा सा आगे की संख्या देख लो, ऑप्शन देख लो, वहां से आप इसको टिक कर लो। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही है।
अगला ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है, साइन 25 गुणा साइन 65 माइनस कॉस 25 गुणा कॉस 65। तो अपने को वैल्यूएट करना है, तो या तो फॉर्मूला लगा सकते हो, अब बड़े फॉर्मूले नहीं याद रहते हैं तो उसको सिंपल तरीके से भी कर सकते हो। साइन को कॉस में बदलना है तो 90 माइनस वाले तरीके से कर सकते हैं, या कॉस को साइन में बदल दो, किसी भी एक चीज को आप बदल दो। तो एक काम करते हैं, साइन को लिखा रहने देते हैं, कॉस को बदल लेते हैं। साइन 25 डिग्री को लिखा रहने दो गुणा साइन पैंसठ डिग्री लिखा रहने दो माइनस कॉस को बदल लेते हैं, ये होगा अपना 25 डिग्री। 90 माइनस 90, इसको अगर अपने को साइन में बदलना है तो इसको करना पड़ेगा अपने को साइन के अंदर 90 माइनस 65, तो ये बन जाता अपना साइन का 65। 65 को बदलना है कॉस 65 को, तो साइन 90 माइनस 25, तो ये हो जाता है साइन ऑफ 25। अब ये दोनों देखो एक ही चीज़ लिखी हुई है, तो एक चीज़ प्लस की, एक, एक चीज़ माइनस की, कुल मिला के जीरो दे देगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे अपना सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, आ, तीन चार कंडीशन का सवाल है, पढ़ते हैं। In triangle P Q R, P Q बराबर क्यू आर दिया हुआ है, दो दो भुजाएं तो बराबर हैं। O is the interior point of triangle P Q R. O कहीं पर भी एक कोई बिंदु है, कोई कौन सा बिंदु है ये नहीं बताया इन्होंने, उस त्रिभुज के अंदर कहीं तो भी एक बिंदु है। Such that angle O P R बराबर है ओ आर पी के, ठीक है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, अपने को देखना है इसमें से कौन सी बात जो है वो सही लिखी हुई है। सबसे पहले यहाँ पे अपन साइड में इसका डायग्राम बना लेते हैं। पी क्यू आर ट्रायंगल है जिसमें दो भुजाएं बराबर है। यहाँ पे पहले मैं इस चीज को बना लेता हूँ, ये बना लिया त्रिभुज, तो नाम दे देते हैं पी तरफ क्यू तरफ आर। अब इन्होंने बोला है कि पी क्यू जो है वो क्यू आर के बराबर है, पी क्यू ये वाली भुजा बराबर है क्यू आर इस वाली भुजा के, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल अपना बन गया। एक चीज तो अपने को ये दिख रही है। दूसरा ओ कहीं तो भी इसके अंदर है, ये ओ पॉइंट कहीं पर भी अपन मान लेते हैं ना, कौन सा बिंदु ये अपने को नहीं पता, अपन नहीं कह सकते कि सेंट्रॉइड है कि इन सेंटर है कि इन सर्कल है कि क्या है, अपने को कुछ भी नहीं पता। कहीं तो भी अपन ने एक बिंदु ले लिया, मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पर वो बिंदु है। ओ पी आर इसको भी जोड़ लेते हैं, ओ पी और यहाँ पे आर और O R P, O R P सब कुछ अंदर ही है तो ठीक है। ये वाला यहाँ पे ओ लिख लेते हैं। एंगल इन्होंने बोला है ओ पी आर, ये वाला जो एंगल है वो बराबर है O R P, O R P इस वाले एंगल के। तो जब किसी भी त्रिभुज के अंदर दो एंगल बराबर हो जाते हैं, उनके आमने सामने वाली भुजाएं भी बराबर होती हैं। इससे हम लोग ये कह सकते हैं कि इस छोटा वाले ट्रायंगल में ये वाली भुजा इस वाली भुजा के बराबर है। एक चीज अपने को और पता चल गई। अब इन्होंने अपने से जो बोला वो तीनों कंडीशन अपन चेक कर लेते हैं। Triangle P O R, P O R जो है वो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो बिल्कुल है, दो भुजाएं इसमें बराबर हैं, तो आइसोसेलेस तो है, पहला वाला स्टेटमेंट तो सही है। O is the centroid of triangle P Q R, O जो है वो सेंट्रॉइड है, तो ये सेंट्रॉइड तो नहीं बन रहा, नहीं, कोई भी ऐसी कंडीशन अपने को यहाँ पे नहीं है, नहीं दी है जो बताए कि वो सेंट्रॉइड है। सेंट्रॉइड कब बनता है? मीडियन जो होती है, माध्यिकाएं जो होती है उनके इंटरसेक्शन पे। तो अब ये कोई माध्यिका तो नहीं बन रही होगी, क्योंकि अपने को कोई भी डेटा नहीं दिया तो अपन हंड्रेड परसेंट श्योर कह ही नहीं सकते बनेगा ही नहीं बनेगा, तो इसमें इस पर साइलेंट रहेंगे ना, इसको अपन ट्रू नहीं मानेंगे, क्योंकि कहीं पर भी ऐसा कुछ नहीं है जो अपने को ये बताए कि ये माध्यिका है। खैर आगे चलते हैं। Triangle P Q O is congruent है ना, सर्वांगसम है, बिल्कुल सेम है ट्रायंगल आर क्यू ओ के। तो P Q O, P Q O इसको भी अपने को यहाँ से जोड़ना पड़ेगा, यहाँ से एक लाइन के माध्यम से इसको जोड़ लेते हैं। ये बन गया अपना पी क्यू ओ और ये दिया हुआ है अपने को R Q O, R Q O. इन दोनों त्रिभुजों को अपने को देखना है कि ये कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं, सर्वांगसम है कि नहीं, तो देख लेते हैं। इन दोनों जो भी अपने त्रिभुज हैं, ये वाले ऊपर और नीचे वाले, ये वाली भुजा इस वाली भुजा के बराबर है, ये वाली भुजा इस वाली भुजा के बराबर है। मतलब इन दोनों ट्रायंगल के अंदर इसको मैं मार्क कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको समझ में आए। एक तो इस वाले त्रिभुज की बात कर रहे हैं और अलग कलर से इस वाले त्रिभुज की बात कर रहे हैं। इन दोनों त्रिभुज में अपने को देखना है, तो अब आपको थोड़ा सा देखने में उसको आसानी हो जाएगी। इन दोनों ट्रायंगल में, इन दोनों त्रिभुज में एक साइड बराबर है, इस वाले में ये वाली साइड, इस वाले में ये वाली साइड बराबर है, और ये तो कॉमन है, मतलब ये भी उन दोनों में बराबर है। जब तीनों भुजाएं बराबर हो गई तो वो जो आपका जो ट्रायंगल है दोनों कैसे हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए, सर्वांगसम हो गए। तीसरी वाली कंडीशन बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे देख लेते हैं ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ है। ओनली वन एंड टू, तो टू तो सही नहीं है ना, टू टू तो यहाँ पे नहीं मानेंगे। वन एंड थ्री वो सही है, only two and three, two तो सही नहीं है, टू भी सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी यही एकमात्र अपना सही है। पहला वाला स्टेटमेंट कथन जो है वो सही है, तीसरा वाला कथन है वो भी सही है, ऑप्शन यहाँ पे आएगा अपना। आगे चलते हैं। एक आदमी शांत जल में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से नाव चला सकता है जब जब नदी 4.5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही होती है। तो ये नाव की स्पीड दे दी अपने को, ये नदी की स्पीड दे दी। एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने और वापस लौटने में उसे कुल मिला के दो घंटे लगते हैं। स्थान कितनी दूर है उसकी इनिशियल पॉइंट से वो अपने को यहाँ पे निकालना है। तो चूंकि जिस बिंदु से आप चलना शुरू कर रहे हो वापस आप उसी पर आ रहे हो, इसको कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। आप इस बिंदु से चलना शुरू किए, यहाँ तक गए, फिर वापस यहाँ से आपने शुरू किया, वापस अपने स्थान पे आ गए। दूरी यहाँ पे बराबर है। जब दूरी बराबर होती है तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे होते हैं, स्पीड का एवरेज ले लेते हैं, एवरेज स्पीड निकाल लेते हैं। जैसे यहाँ पे अगर बात करें, व्यक्ति की स्पीड 10 है, नाव की स्पीड सॉरी नाव की स्पीड 10 है और नदी की स्पीड 4.5 है। तो जब वो व्यक्ति नदी की दिशा में जाएगा तो डाउन स्ट्रीम बोलेंगे, डाउन स्ट्रीम में उसकी स्पीड क्या होगी, दोनों की जुड़ जाएगी, 10 इसके पास, साढ़े चार इसके पास, 14.5 हो जाएगी। जब वो विपरीत दिशा में जाएगा, अपस्ट्रीम जाएगा, तो दोनों की स्पीड घट जाएगी। 10 में से साढ़े चार आप घटा दोगे, पहले चार घटा दो छः, फिर पॉइंट फाइव घटा दो, फाइव पॉइंट फाइव। अब डाउन स्ट्रीम नदी की दिशा में, अपस्ट्रीम उसके विपरीत, दोनों स्पीड मिल गई। यहाँ से हम लोग स्पीड का एवरेज निकाल लेंगे। ये डायरेक्ट तरीका है इस तरह के सवालों को हल करने का। स्पीड का जो एवरेज होता है उसका फॉर्मूला होता है, इसको थोड़ा सा ठीक से लिख दूं, स्पीड का जो एवरेज होगा, स्पीड एवरेज निकालेंगे तो गया आया, तो एवरेज स्पीड कुछ तो रही होगी, तो उसको निकाल लेते हैं। एस वन गुणा एस टू नीचे S one plus S two, इसको एस वन बोल दो, इसको एस टू बोल दो, यहाँ से एवरेज निकाल सकते हैं। तो स्पीड का जो एवरेज होगा वो होगा 14.5 मल्टीप्लाई बाय 5.5, नीचे दोनों को जोड़ना होता है, ये हो जाएगा 0.5 दे दो, 15 और 5 20, नीचे हो जाएगा 20। ये मिल गई एवरेज स्पीड। इसको टाइम से गुणा कर दो, आपको डिस्टेंस मिल जाएगा। जो दूरी वो तय करेगा, जो दोनों जो बिंदु है उनकी जो दूरी है, एवरेज स्पीड लिख लो 14.5 इंटू फाइव पॉइंट फाइव नीचे 20, और जितना समय लगा उससे गुणा कर दो, तो उसको कुल दो घंटे लगे। दो से ये बन जाएगा 10। 14.5 में फाइव पॉइंट फाइव का गुणा करना है तो दशमलव बाद में एडजस्ट कर लेंगे, पहले यहाँ पे गुणा कर लेते हैं। 145 में 55 का सिंपल तरीके से कर सकते हो, या फिर पहले इसमें 5 का गुणा कर दो और फिर 11 का कर दो, क्योंकि 11 का गुणा करना आसान होता है। वो सब नहीं करना है तो सिंपल तरीके से भी आप कर लो। ये हो जाएगा 25, फिर 22, कैरी जाएगा 7, 5 से करना है तो चीज़ें रिपीट हो जाएंगी, 5 7 9 7, कुल मिला के जो यहाँ पर अपना आया सात नौ सात पाँच, दो के बाद दशमलव था तो यहाँ पे लगेगा और एक नीचे दस भी है, इस दस से एक दशमलव और यहाँ पे आ जाएगा तो अपना उत्तर हो जाएगा seven point nine seven five करके। ऑप्शन में देख लेते हैं सेवन पॉइंट नाइन एट, ये अपना करेक्ट होगा। जब उसको अपन राउंड ऑफ करेंगे तो पाँच इसको आठ बना देगा, ये हो जाएगा अपना सेवन पॉइंट नाइन एट किलोमीटर्स। पांच, प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं के घनों का औसत ज्ञात कीजिए। प्रथम प्रथम पांच प्राकृत संख्या उनके घनों का अपने को औसत ज्ञात करना है। नंबर सिस्टम में बहुत सिंपल सी चीज है, प्रथम पांच की बात हो रही है तो जब प्रथम पांच है उन संख्याओं का जो अपन घन निकालते हैं उसके लिए फॉर्मूला अपना होता है n गुणा n प्लस वन नीचे दो और इसका वर्ग।
ये तो निकलता है इनका पूरा जो संख्या है उनका कुल योग, अपने को निकालना है इसका एवरेज, तो संख्या है पाँच है तो इसको हम लोग पाँच से भाग दे रहे होंगे। बस यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेते हैं। पाँच संख्या है तो इनकी जगह पाँच रखेंगे, पाँच गुणा में एन प्लस वन मतलब छः, नीचे दो, इस पूरे का वर्ग, इसको डिवाइड करना है, नीचे कुल संख्या पाँच है। पाँच से डिवाइड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एवरेज निकाल रहे हैं ना, पांच संख्याओं का निकाल रहे हो। और <coughs> ये जो ऊपर फॉर्मूला लिखा हुआ है ये होता है क्यूब निकालने का फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है। दो से ये बन जाएगा तीन, पंद्रह, पंद्रह का वर्ग कितना होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस को आप पाँच से भाग दोगे ये चला जाएगा चार बार और पांच बार, पैंतालीस इसका उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी। एम के किस मूल्य के लिए समीकरणों की प्रणाली, ये पहला समीकरण दिया हुआ है, ये दूसरा समीकरण दिया है, इसके अनंत संख्या है ना, infinite number of solution. Infinite होने के लिए क्या होना पड़ता है, कंडीशन होती है A one upon A two बराबर होना चाहिए B one upon B two बराबर होना चाहिए C one upon C two. A B A B C क्या होते हैं, जो आगे इसके कोफिशिएंट लिखे रहते हैं, तो कोई सा भी ले लेते हैं क्योंकि तीनों बराबर होती हैं। अगर केवल ए और बी को ही कंसिडर कर लें तो यहाँ पे ए का मान होगा पहले में सत्रह, तो यहाँ पे लिखेंगे सत्रह बटे ए टू मतलब यहाँ पे तेईस बराबर होना चाहिए, यहाँ पे बी का मान एम होगा और यहाँ पे बी का मान टू नाइन्टी नाइन होगा। आगे सी वाली चीज लिखने की जरूरत नहीं है, आप चाहे आगे के दोनों में बना लो या बाद वाले दोनों में बना लो, उत्तर में कोई बदलाव नहीं आएगा, एक ही एक ही चीज रहती है, कोई सा भी आप एक ले लो। तो मैंने सिर्फ ए और बी को ले लिया, इसको मैं लेके हल कर दूंगा। टू ट्वेंटी नाइन उधर चला जाएगा, तेईस से अपने को डिवाइड करना है और ऑप्शन अपने सारे के सारे पूर्ण संख्याओं में, मतलब तेईस से ये डिवाइड होना चाहिए। तो करके देख लेते हैं यहीं पे, तेईस तो एक बार एक बार चले जाएं, ये हो जाएगा अपना तेईस सिक्सटी नाइन तीन बार, ये बना देगा अपना सिक्सटी नाइन। सत्रह का तेरह में अपने को गुणा करना है, ये बनाता है दो सौ इक्कीस, तो m का जो मान है वो है दो सौ इक्कीस। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे अपना हो जाएगा करेक्ट। सिस्टम ऑफ इक्वेशन जो होती है, लीनियर इक्वेशन होती है, उसका ये सीधा सीधा सा सवाल था। अगला, ये तो पूरा पैसेज के बराबर का सवाल दे दिया, चलो देखते हैं। एक आयताकार पार्क 120 मीटर लंबा है और 104 मीटर चौड़ा है। पार्क की सीमा के साथ साथ एक मीटर चौड़ा रास्ता चलता है जो पार्क क्षेत्र के अंदर पूरी तरह से है। तो जो पार्क है उसके अंदर के साइड पे ये आपका जो रास्ता है वो बना हुआ है। पथ के अंदर के किनारों को नगण्य मोटाई की एक सफेद रेखा से चिन्हित किया गया है। यदि प्रत्येक मीटर को सफेद रेखा से चिन्हित करने में ढाई रुपए का खर्च आता है तो पथ के अंदर के किनारों को पूरी तरह से चिन्हित करने में कितना खर्च आएगा? पथ के अंदर के किनारों को, तो जो रास्ता बना हुआ है उसके अंदर वाली, उसको बस अपने को उसका पेरीमीटर निकालना है, उसका अपने को परिमाप निकालना है। पहले आपको मैं डायग्राम बना के दिखा देता हूँ सवाल का मतलब क्या है। ये तो आपका आयतकार जो है वो पार्क है, इस पार्क के अंदर इस तरीके से रास्ता बना हुआ है। ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला, ये पूरा वाला, ये इसका रास्ता है। तो बाहर वाला तो उसका बाहरी माप हो जाएगा, परिमाप, और ये अंदर वाला उसका अंदर का परिमाप हो जाएगा। अब इसका जो भी उन्होंने अपने को डेटा लिखा हुआ था उसको लिख लेते हैं। 120 मीटर लंबा है, तो जो नीली वाली यहाँ से यहाँ तक है ये 120 मीटर है। एक मिनट, स्ट्रेट लाइन हटा दूं यहाँ से मैं। ये वाली पूरी 120 है और चौड़ाई उसकी है 104 मीटर। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो बिंदु है वो 104 मीटर का है। अंदर वाले का निकाल लेते हैं। इन्होंने बोला है जो अंदर का पथ है उसकी मोटाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, एक मीटर की। एक मीटर यहाँ से कम, एक मीटर यहाँ से कम, तो 120 में से दो घटा देंगे, मतलब लाल वाला यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो है 118 मीटर का, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, आगे नहीं जाएगा, वहीं तक रहेगा, यहाँ तक की दूरी। और एक मीटर यहाँ पे भी दोनों तरफ से घटानी पड़ेगी, 104 में से एक यहाँ पे घटा देंगे, एक यहाँ पे घटा देंगे, मतलब ये हो जाएगा अपना 102 मीटर वो चौड़ा है। यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है वो 102 मीटर की। अंदर वाला जो आयत है उसका अपने को परिमाप यहाँ से मिल गया 118, इसमें 102 जोड़ दो और उसको दुगना कर दो, तो पहले इसको दो दे दो 120, फिर उसको 100 दे दो 220, ये तो इतना हिस्सा आ गया। इस वाले को निकालना है, उसका दुगना कर दो, 220 का दुगना कर देंगे 440। तो ये जो लाल वाला पूरा है इसका परिमाप हो गया अपना 440 मीटर। अब उन्होंने अपने से बोला है कि प्रत्येक मीटर को सफेद रेखा से चिन्हित करने में ढाई रुपए का खर्च आता है, तो पूरा चिन्हित करने में कितना आएगा, तो बस इसको ढाई रुपए से अपने को गुणा कर देना है। ढाई रुपए मतलब ट्वेंटी फाइव बाय टेन, दस तो यहाँ पे अपना कट गया, चौवालीस को अपने को पच्चीस से गुणा करना है, तो चौवालीस का पहले इसको इस तरह से लिख लो, चार गुणा ग्यारह गुणा पच्चीस, पच्चीस में चार का गुणा कर दोगे तो ग्यारह गुणा सौ, सौ ग्यारह गुणा करना आसान है, वन वन डबल जीरो, ये अपना उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट है। अगला सवाल, 40 लीटर, एक पात्र में 40 लीटर दूध रखा है, इस कंटेनर से 4 लीटर दूध निकाला गया और पानी से बदल दिया गया। यह प्रक्रिया दो बार और की गई, कंटेनर में अब कितना दूध है? स्टैंडर्ड सवाल है, देखो अगर इसका तरीका आता है तो ही ये बनेगा, वरना तो दिक्कत आएगी आपको। तो ये मैंने आपको क्लास में भी कराया था, आप जो अपना मिक्सचर एलिगेशन वाली जो प्लेलिस्ट है वहां पे आप इसको देख सकते हो। सिंपल सा तरीका आप लोग यहाँ पे लगा रहे होते हैं, सी वन we one वाला जो अपना फॉर्मूला है उसको हम लोग यहाँ पे प्रयोग करेंगे। तो एक पात्र में 40 लीटर दूध रखा है, प्योर दूध है तो उसका कॉन्सेंट्रेशन सांद्रता कितनी होगी, 100%। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 100%, 100% पहले दूध है। अब इसमें अपन वॉल्यूम में जो बदलाव हो रहा है ना उसको अपन गुणा करते चले। तो 40 लीटर पहले है, इस चीज को साइड में लिखा जाता है, 40 लीटर पहले है, 4 लीटर आपने उसमें से निकाला, 4 लीटर आप निकालोगे तो 36 बचेगा, यहाँ पे आपने 4 लीटर माइनस किया और उतना ही आपने उसमें पानी मिला दिया।
छत्तीस में चार लीटर पानी मिला दोगे, वापस आपका चालीस लीटर बन जाएगा। यहाँ पे आपने चालीस लीटर तो चार लीटर प्लस किया, ऐसा आपने दो बार और किया तो फिर यहाँ से चार लीटर निकालोगे इसमें से जो भी आपका मिक्सचर है उसमें से, फिर छत्तीस हो जाएगा, फिर चार लीटर जोड़ दोगे पानी उसमें, फिर चालीस हो जाएगा, फिर इसमें से एक बार आप और कर रहे हो फिर छत्तीस हो जाएगा, चार लीटर निकालोगे, फिर चार लीटर जोड़ दोगे, फिर चालीस हो जाएगा। यहाँ पे जो इस चीज़ को हम लोग बदलाव के रूप में लिख लेते हैं, जो अनुपात लेंगे वो छत्तीस बाय चालीस, फिर यहाँ छत्तीस बाय चालीस, फिर यहाँ छत्तीस बाय चालीस, है ना। स्टैंडर्ड तरीका है देखो इसको हल करने का, ऐसे करेंगे अगर सीख के तो बेहतर होगा। आ, इस चीज़ को यहाँ पे गुणा कर लेंगे, तो यहाँ पे थर्टी सिक्स बाय फोर्टी गुणा थर्टी सिक्स बाय फोर्टी गुणा थर्टी सिक्स बाय फोर्टी। जो मैं आपको फॉर्मूला बताया था C one V one equal to C two V two, तो यहाँ पे जो वॉल्यूम में बदलाव होता है बस उस चीज़ को हमको लिख लेना होता है। ये अपने को दे देगा जो मिक्सचर बाद में जो फाइनल अपना दूध बचेगा उसकी सांद्रता कितनी होगी इसमें। तो आपने सौ प्रतिशत से शुरुआत किया था, प्योर दूध था चालीस लीटर में, पानी उसमें था नहीं, चार लीटर आपने निकाल दिया और चार लीटर पानी जोड़ दिया, तो बदलाव वॉल्यूम का कितना आया, छत्तीस हो गया, फिर चालीस चार आपने जोड़ा तो छत्तीस बटे चालीस। ऐसा आपने दो बार और किया, एक बार यहाँ पे दूसरी बार यहाँ पे, इसको हम लोग हल कर लेते हैं। प्रतिशत को प्रतिशत में रहने दो ताकि अपना उत्तर उसी में है। तो दो जीरो तो यहाँ कट गए, चार से ये हो जाएगा नौ बार, ये भी यहाँ पे हो जाएगा नौ बार, चार से दस और ये हो जाएगा नौ बार। नौ का घन कितना होता है सेवन ट्वेंटी नाइन और नीचे दशमलव लगा है मतलब seventy two point nine percent का साइन था तो यहाँ पे भी परसेंट। तो जो नई सांद्रता है दूध की वो सेवेंटी टू पॉइंट नाइन परसेंट है नए वाले अपने जो अपना जो अब जो पानी मिला मिला के जो आपने सॉल्यूशन बनाया, मिक्सचर बनाया उसके अंदर हमें निकालना है how much milk does the container now hold, तो दूध कितना है। अगर सवाल बोलता कि दूध की सांद्रता बताओ कितनी हो जाएगी तो अपना उत्तर हो जाता सेवेंटी टू पॉइंट नाइन परसेंट। उन्होंने क्वांटिटी पूछी है तो बस चालीस लीटर अभी भी रहा होगा उसमें, चार लीटर निकाला, चार लीटर जोड़ दिया, फिर चार लीटर निकाला, फिर चार लीटर जोड़ दिया ना, आखिरी में चालीस लीटर ही बच रहा है आपका। अब जो मिक्सचर बचा चालीस लीटर का उसमें दूध की सांद्रता इतनी है, तो इस सांद्रता को कुल वॉल्यूम से गुणा कर देंगे वो आपको कुल दूध दे देगा। तो इस चीज़ को यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि चालीस लीटर अब कुछ कुल अपना मिक्सचर है उसमें सेवेंटी टू पॉइंट नाइन परसेंट आपकी दूध की सांद्रता है। सेवेंटी टू पॉइंट नाइन पॉइंट को मैं नीचे लिख लूँगा, परसेंट की जगह जीरो, दशमलव हटा के यहाँ से नीचे हो जाएगा शून्य। एक तो यहाँ पे आप इसको जीरो यहाँ पे काट सकते हो। अब चूंकि यहाँ पे सौ आ रहा है, चार से पच्चीस बना देंगे तो डिवाइड करने में दिक्कत आएगी। तो सबसे अच्छा है चार को आप इसमें बस गुणा कर दो, जीरो जीरो लगे हुए उनको अपन डेसिमल में चिपका देंगे क्योंकि आंसर में यहाँ पे डेसिमल है। नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स छः, इस चीज़ को यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स छः, तीन कैरी जाता, चार दूनी आठ, तीन के साथ ग्यारह, कैरी एक चला जाएगा ट्वेंटी नाइन और नीचे रहेगा ये सौ, मतलब यहाँ पे दशमलव लग जाएगा। तो अपनी दूध की मात्रा हो गई twenty nine point one six litre.
ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्लियरली सही है। तो ये सबसे शॉर्ट तरीका है इस चीज को करने का, अगर आपको ये मेथड पता है तो ना। ऐसे सवालों में मेथड सीखनी बहुत जरूरी होती है। ऐसे सवाल नॉर्मल तरीके से तो ना अपना पेपर छूट जाएगा ना, अपने बहुत सारे सवाल छूट जाएंगे अगर नॉर्मल तरीके से करेंगे तो। सबसे फास्ट तरीका है ऐसे सवालों को हल करने का। आगे चलते हैं, और प्रैक्टिस चाहिए होती है ऐसे सवालों को करने के लिए ना। मेथड ही नहीं पता तो फिर लगाओगे क्या। तो ये चीज़ें अपने को एग्जाम के पहले सीखनी होती है, यही तो कोचिंग का काम होता है ना, यही तो अपन प्रिपरेशन कर रहे होते हैं। खैर आगे चलते हैं। अगला सवाल, तीन वर्ष में आठ हजार पर दो बैंकों के साधारण ब्याज का अंतर आठ सौ है। यदि दो बैंकों में प्रतिवर्ष ब्याज की दर आर वन और are to है, R one minus R two का अपने को मान निकालना। देखो साधारण ब्याज की बात हो रही है तो ना उसमें अपने को बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। अंतर आठ सौ का है, तीन साल में अंतर आठ सौ का है, तीन सालों में साधारण ब्याज में जो अंतर है वो आठ सौ का है। एक साल में कितना होता, आठ सौ बटे तीन, इतने रुपए का अंतर होता एक साल में। प्रतिशत निकालना होता है तो यहाँ पे मूलधन में तो बदलाव होता नहीं साधारण ब्याज के केस में, तो बस प्रतिशत यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं। भाई अंतर कितने का आ रहा है, आठ सौ बटे तीन का, आठ सौ बटे तीन का अंतर आ रहा है। कितने में से, तो जो आपकी मूलधन राशि है वो आठ हजार है, तो नीचे आप आठ हजार रखते तो इसको मैं वन अपॉन एट थाउजेंड यहाँ पे लिख रहा हूँ। प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा कर दोगे हंड्रेड, इसको बस सॉल्व करना है। दो जीरो यहाँ चले गए, एक जीरो यहाँ चला गया, आठ से ये हो जाएगा दस, दस बटे तीन का मतलब होता है three point three three percent. Option में अपने को मिश्रित अनुपात मिक्स्ड में दिया है तो ये वाला अपना उत्तर हो जाएगा बी। बस इतना करना था ना, और कुछ भी नहीं करना था। तीन सालों का अंतर आठ सौ दिया है, एक साल का अंतर निकाल लेंगे आठ सौ बटे तीन। प्रतिशत में बदलना होता है तो ब्याज कितना है डिवाइडेड बाय मूल धनराशि कितनी है, तो आठ सौ बटे तीन भाग में आठ हजार, प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा कर देंगे, तो यही इनके दोनों के बीच का अंतर होगा। आगे चलते हैं। टेन ए प्लस बी दे रखा है रूट तीन के बराबर, टेन ए माइनस बी दे रखा है एक बटे रूट तीन के बराबर, और आगे बहुत कुछ लिखा है। Find the value of A और बी रिस्पेक्टिव। देखो टेन रूट तीन कब देता है, साठ डिग्री पे, इसका मतलब ए प्लस बी का जो मान है वो साठ डिग्री है, और टेन एक बटे रूट तीन कब देता है, तीस डिग्री पे, ए माइनस बी का जो मान है वो होना पड़ेगा तीस डिग्री। इन दोनों को जोड़ लो और दो से भाग दे दो, तो यहाँ से ए का मान आ जाएगा नब्बे बटे दो मतलब पैंतालीस डिग्री, और बी का जो मान है वो आ जाएगा, दोनों को घटा दो और दो से भाग दे दो, साठ में से तीस घटाओगे तीस, दो से भाग दोगे पंद्रह डिग्री, ये अपना उत्तर हो गया। ए का मान पैंतालीस, बी का मान पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए।
एक लाइट हाउस के विपरीत दो जहाज इस प्रकार हैं कि तीनों संरेखी हैं, मतलब एक ही लाइन में वो हैं। लाइट हाउस के शीर्ष से दो जहाजों का जो अवनमन कोण है वो 30 डिग्री और 60 डिग्री है, मतलब उसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है। अब मैंने क्लास में बताया था एंगल ऑफ डिप्रेशन हो या एंगल ऑफ एलिवेशन हो, एक ही चीज़ रहती है। तो उसको नीचे हम लोग 30 और 60 डिग्री अपना एंगल बना लेंगे। तो सबसे पहले इसका मैं डायग्राम बना लेता हूँ ताकि क्लियरली आपको समझ में आए। ये लाइट हाउस मान लिया, एक नाव उसके इस तरफ, दूसरी नाव उसके इस तरफ, तो कुछ इस तरह का अपना डायग्राम बनेगा। एंगल वगैरह लिख लेते हैं, एक का 30 डिग्री, एक का 60 डिग्री। तो जो सबसे पास होता है इसके उसका एंगल बड़ा होता है, ये 60 डिग्री, जो थोड़ा सा दूर जा दूर सा होता है उसका 30 डिग्री होता है। अब तो ताकि अपने को बार बार ना कैलकुलेशन ना करना पड़े या सोचना ना पड़े, किसी भी चीज़ के आप जितना नज़दीक चले जाते चले जाओगे एंगल बढ़ता जाएगा, और जितना दूर होते जाओगे एंगल छोटा होता जाएगा। बस सिंपल सा लॉजिक हम लोग लगा रहे होते हैं। खैर ऊंचाई निकालनी है, मतलब ये जो लाइट हाउस है इसकी ऊंचाई कितनी है ये अपने को निकालना है, और उनकी दूरी जो है वो अपने को दी है दोनों नाव के बीच की 230 रूट तीन मीटर। ये वाली जो दूरी है कुल ये दी है अपने को 230 रूट तीन मीटर, मीटर में दी हुई है, और इसकी हाइट निकालनी है। तो देखो इसको दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका हो सकता है कि आप पहले ये वाला ट्रायंगल लो, यहाँ पे एच मानो, यहाँ पे एक्स मानो, फिर <coughs> इस वाले ट्रायंगल में इसको एच मानो, इसको टू दो सौ तीस रूट तीन माइनस एक्स मान के फिर दो बार टेन थीटा लगा के हल करो, वो नॉर्मल तरीका हो सकता है। दूसरा, जब भी हाइट एंड डिस्टेंस की बात होती है हम लोग स्टैंडर्ड चीज़ यूज़ कर रहे होते हैं, क्योंकि देखो 30 यहाँ पे परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री का कोण बनेगा, तो 30, 60 और 90 का कोण बन रहा है। तो इसके लिए मैंने आपको क्लास में भी सिखाया था, जब इस तरह का अपना राइट एंगल ट्रायंगल होता है, अगर यहाँ पे 30 डिग्री बन रहा है तो उसके अपने को रेशो क्लियरली पता होते हैं। 30 के सामने एक होता है, ये वाली भुजा अपनी दो के बराबर होती है, और जो नीचे वाली होती है वो रूट तीन के बराबर होती है। तो यहाँ पे दो, यहाँ पे रूट तीस के सामने एक होता है, साठ डिग्री के सामने रूट तीन होता है। और जो इसका जो विकर्ण बनती है, हाइपोटेनस होती है, वो होती है अपनी, जो कर्ण होती है, हाइपोटेनस होती है, वो होती है अपनी दो के बराबर। इनके बीच का अनुपात होता है। तो मैं आपको यहाँ पे अनुपात से करके दिखा रहा हूँ क्योंकि वो सबसे फास्ट तरीका होगा इस तरह के सवाल को हल करने का। तो पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, इस वाले, अगर पहले इस वाले ट्रायंगल की बात करें तो तीस के सामने ये, मतलब ये एक के अनुपात में होता, ये दो के अनुपात में होता, ये वाली जो इतनी भुजा है ये रूट तीन के अनुपात में होती। अब इस वाले की अगर मैं बात करूं, अलग कलर से लिख देता हूं, साठ के सामने रूट तीन होता है तो ये रूट तीन के बराबर होता, ये एक के बराबर होता, और यहाँ पे इतना वाला जो हिस्सा है ये दो के बराबर होता। अब यहाँ पे यही वाले हिस्सा ये रूट तीन के बराबर भी एक के बराबर भी है, तो उसको पहले हमको क्या करना पड़ेगा, मर्ज करना पड़ेगा। तो एक काम करो, जो नीला वाला है इसको रूट तीन से सब जगह मल्टीप्लाई कर दो, तो भी रूट तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ये भी रूट तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये भी रूट तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अनुपात को तो हम एक ही संख्या से गुणा कर सकते हैं, वो तो नियम होता है ना, अनुपात में कोई परिवर्तन नहीं होता उससे। अब इससे हुआ क्या कि ये वाली जो लंबाई है वो इसके हिसाब से भी रूट तीन हो गई, इसके हिसाब से भी रूट तीन हो गई। अब यहाँ पे हम लोग जो अपना यूनिटरी मेथड है वो लगा सकते हैं। अगर आप बेस देखोगे ये वाला तो ये एक के बराबर है, यहाँ से लेके यहाँ तक एक के बराबर, और यहाँ से लेके यहाँ तक रूट तीन गुणा रूट तीन मतलब कुल हो गया तीन, एक यहाँ पे तीन यहाँ पे, कुल चार। चार का मान आपको दिया हुआ है दो सौ तीस रूट तीन, और आपको क्या चाहिए, रूट तीन का मान, लंबाई जो है वो रूट तीन के बराबर है, रूट तीन का मान आपको निकालना है। छोटा सा कैलकुलेशन है उसको कर लो, गुणा रूट तीन नीचे चार, और ये रूट तीन वाला यहाँ पे गुणा होकर रूट तीन बना देगा। दो बार जाएगा, यहाँ से इसको हल करें तो एक बार, एक बार, पांच बार, कुल मिला के रूट तीन रूट तीन गुणा होकर तीन बना देगा। तीन का आपको इसमें गुणा करना है तो सौ और पंद्रह, तीन सौ और पैंतालीस, ये देगा अपने को थ्री फोर्टी फाइव, और नीचे हो जाएगा दो, दो से इसको डिवाइड कर देंगे, ये जाएगा एक बार, चौदह हो जाएगा सात बार, पाँच है तो दो बार, दशमलव लगेगा, एक बचा है तो पाँच बार, तो उसकी जो लंबाई हो गई one seventy two point five, option number C. ये तरीका था जो मैंने आपको करके बताया रेशो मेथड से। स्टैंडर्ड चीज होती है, कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसमें 30 डिग्री के सामने एक यूनिट, उसकी जो कर्ण होती है दो यूनिट, और उसके नीचे 60 डिग्री के सामने रूट तीन यूनिट, ये इसका अनुपात होता है, फिक्स होता है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं रहता। तो हमने यही चीज़ दोनों ट्रायंगल में लगाई, इसमें लगाया तो ये एक के बराबर आ रहा था, इसमें 60 के बराबर रूट तीन आ रहा है, तो हमको इस रूट तीन और एक को बराबर करना, तो इसको अपन कहते हैं रेशो को मर्ज करना। मैंने इस वाले जो नीला वाला अनुपात था सबको रूट तीन रूट तीन से गुणा कर दिया, तो लंबाई मेरी यहाँ पे भी रूट तीन, यहाँ पे भी रूट तीन, तो बराबर हो गई। बस आगे हमने फिर इसका यूनिटरी मेथड उपयोग किया और सवाल को हल कर लिया। निम्नलिखित डेटा का अंकगणितीय माध्य निकालना है आपको, अरिथमेटिक मीन निकालना है। तो अरिथमेटिक मीन निकालना आसान है, बस संख्याओं को जोड़ देना है और जितनी संख्या उससे आपको भाग दे देना है। तेईस में पहले सत्रह जोड़ लो, सात इसको दे दो तो तीस, तीस में दस जोड़ दें चालीस, चालीस और बीस साठ, साठ तो यहाँ पे हो गया, उन्नीस और इक्कीस को जोड़ दें, पहले इसको इसको एक दे दो तो बीस ये भी और बीस ये भी, साठ प्लस चालीस सौ, कुल योग आ गया इसका सौ। संख्याएं कितनी है पांच, इसका मतलब इसका एवरेज या अंकगणित इसका जो माध्य है वो हो गया अपना बीस। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। बहुत सिंपल सवाल है। तो अगला आ, संख्या ये आपको दी है, निम्नलिखित में से किस संख्या से विभाज्य है, किससे पूरी तरह से विभाजित होगी। तो अपने को देखना है चार, पाँच, बारह और आठ से। पहले अगर चार से देखें तो चार से देखने के लिए आखिरी के दो अंक को देख रहे होते हैं, तो आखिरी के दो अंक है यहाँ पे सोलह, सोलह चार से विभाजित होता है तो ये पूरी संख्या भी चार से विभाजित होगी। पहले ही चेक करने पे अपना उत्तर आ गया। सिंपल सी बात है, ऑप्शन नंबर अपना ए हो जाएगा। देखो बाकी के चेक करने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें उन्होंने बोला है किस संख्या से विभाजित है, एक ही संख्या पता नहीं है अपने को, तो पहली संख्या से करके देखा, उससे डिवाइड कर दिया तो बस वही अपना उत्तर हो गया। आगे जबरदस्ती चेक करने की बिल्कुल जरूरत नहीं। आगे चलते हैं, आखिरी सवाल।
One by x plus x की वैल्यू चार दी है, one by x square plus x square निकालना है। बहुत ही स्टैंडर्ड है, बहुत सारे लोगों को याद भी रहता है। चार का वर्ग निकालेंगे सोलह, दो उसमें से घटा देंगे चौदह, इसका उत्तर हो जाएगा ना, मुंह जबानी कर सकते हैं। खैर नॉर्मल तरीके से करना है। इस वाले समीकरण को आप लिखोगे, दोनों तरफ आप वर्ग ले लोगे तो ये हो जाएगा one upon x square plus x square plus a plus b whole square निकाल रहे हैं तो a square plus b square वो लिख लिया, plus two a b, two गुणा एक बटे एक्स गुणा एक्स, तो ये वाला एक्स इस वाले एक्स से कट जाता है, बराबर चार का वर्ग होता सोलह, ये वाला प्लस का दो उस तरफ जाके माइनस का हो जाएगा, इसलिए one upon x square plus x square बराबर सोलह में से दो घटा देंगे चौदह, वही पूछा था वही निकल गया, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे अपना सही हो जाएगा। इस पेपर के कुछ एक सवाल काफी ज्यादा आसान थे, मतलब बहुत ही देखते ही कई लोग हल कर देंगे अगर प्रैक्टिस अगर अच्छी है तो। कुछ क्वेश्चन देखो ऐसे हैं, दो तीन सवाल ऐसे थे जिनमें बहुत राम कहानी लिखी हुई थी ना, एकदम पैराग्राफ जितना बड़ा उन्होंने करके दे दिया है, लेकिन हल करना उनको मुश्किल नहीं था, कंसेप्ट बहुत आसान सा लगाना था, जस्ट वो क्वेश्चन का साइज अपने को देख के उसमें थोड़ा सा डर आ रहा है। पेपर ओवरऑल अच्छा था, लेवल बहुत ज़्यादा इसका डिफिकल्ट डेफिनेटली नहीं मानेंगे, जो मेंस को लेके बहुत हवा रहता है कि बहुत डिफिकल्ट आता है, बहुत डिफिकल्ट आता है, जो प्रॉब्लम रही होगी इसको एग्जाम में देने की वो टाइम मैनेजमेंट की हो सकती है। एक घंटे में आपको तीस सवाल मैथ्स के भी करने हैं, तीस सवाल रीजनिंग के भी करने हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट आपको करना होता है। लेंदी सवाल दिखे, मुश्किल सा लगे, अनजान सवाल दिखे तो बेटर होता है पहले राउंड में उसको छोड़ दो। ईजी ईजी मीडियम सवाल भी अगर आपने इस पेपर में कर दिए होते तो ईजिली आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है। ऐसे सवाल या इस तरह के और भी जो अपने बाकी के शिफ्ट के पेपर हैं वो भी एक एक करके सारे सॉल्व करेंगे। अगेन मैं आपको रिमाइंड करा दूं, इसकी पीडीएफ आपको ऐप जो है वहां से भी आपको मिल जाएगी फ्री में, और चैनल से भी आपको ये मिल जाएगी। दूसरा, इस पेपर को मैंने टेस्ट फॉर्मेट के टेस्ट के फॉर्मेट में भी डाल रखा है ऐप पर, वहां से आप इसे फ्री में unlimited number of times attempt कर सकते हैं, ताकि आगे आने वाली जो एग्जाम्स होगी वहां पे आपको काफी ये चीजें हेल्पफुल हो।